हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Rathore's combination में, जिसमें लाते हैं हम आपके लिए बहुत ही उपयोगी वीडियो। आज फिर लाए हैं आपके लिए ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो, जिसमें हम बताएंगे आपको भारत की seven sisters के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे भारत की सात बहनें कहे जाने वाले सभी राज्यों की। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम निम्न टॉपिक्स पर पूरी डिटेल्स में आपको बताएंगे। पहला, name of the seven sisters, कि वो seven sisters हैं कौन कौन से, और फिर भारत की सात बहनों के बारे में, फिर उनके बारे में शॉर्ट इंट्रोडक्शन भी देंगे, उनके नाम और राजधानियों के बारे में भी बताएंगे, और फिर प्रत्येक राज्य की क्या महत्वपूर्ण विशेषता है और इन्हें क्यों सात बहनों की लिस्ट में शामिल किया जाता है ये भी बताएंगे। फिर उसके बाद अंत में हम आपको बताएंगे पांचवा जो हमारा महत्वपूर्ण पॉइंट है, इन सभी सात बहनों से संबंधित महत्वपूर्ण बातों के महत्वपूर्ण प्रश्न जो कई बार हमारे competitive exams में पूछे जाते हैं। तो अपना टाइम ज़्यादा बर्बाद न करते हुए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो हमारा पहला टॉपिक है कि भारत की सात बहनें कहे जाने वाले राज्यों की मुख्य विशेषता क्या है। तो दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि आज हम बात करेंगे भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों की सुंदरता के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे भारत के उन सात राज्यों के बारे में जिन्हें प्रकृति की आड़ में रखा गया है। एशिया के सबसे स्वच्छ गांव असम में भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी तक राज्यों के पास बहुत कुछ है और ज़्यादातर सभी सात बहनों की अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं भारत में सबसे कड़ा मठ अरुणाचल प्रदेश में है और उसको तवांग मठ के नाम से भी जाना जाता है, जिसकी हमारे इतिहास में काफ़ी चर्चा की गई है। और पृथ्वी पर सबसे अधिक औसत वर्षा मेघालय के मानसिनराम में होती है, जो कि प्राय सात बहन कहे जाने वाले राज्य में ही स्थित है। और सात बहनों और उनके अद्भुत सुंदरता की पेशकश के बारे में और जानने के लिए आपका हमारे इस वीडियो में फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो, जिसमें हम आपको बताएंगे भारत की इन सात राज्यों के बारे में जो अपने अलौकिक सुंदरता के लिए जाने जाते हैं। तो हमारा जो पहला राज्य, जो पहला टॉपिक है वो है इन राज्यों के नाम और इनकी राजधानियाँ। तो हम जिस राज्य की सर्वप्रथम चर्चा करेंगे वो राज्य है अरुणाचल प्रदेश। जी हाँ दोस्तों, हम अरुणाचल प्रदेश के बारे में आपको बताएंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दें कि अरुणाचल प्रदेश जिसकी राजधानी है ईटानगर, दूसरा है असम जिसकी राजधानी है दिसपुर, तीसरा है मेघालय जिसकी राजधानी है शिलांग, चौथा है मणिपुर, जिसकी राजधानी है इम्फाल। और हमारा पांचवा राज्य है त्रिपुरा, जिसकी राजधानी है अगरतला। फिर मिजोरम, जिसकी राजधानी है आइजॉल। और फिर नागालैंड, जिसकी राजधानी है कोहिमा। तो ये थे भारत की सात बहनें कहे जाने वाले भारत के उत्तर पूर्वी राज्य, जिनकी चर्चा हम इस पूरी वीडियो में करने वाले हैं। तो अब अपना ज़्यादा समय बर्बाद न करते हुए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अरुणाचल प्रदेश की अलौकिक सुंदरता और उसकी महत्वपूर्ण विशेषताओं के बारे में, जिसकी राजधानी है ईटानगर। तो दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश के बारे में, अरुणाचल प्रदेश जो अपने सुगम्य पहाड़ों, बेरोजगार दर्रों और शांत झीलों और प्रसिद्ध मठों का एक घर और एक अद्भुत गंतव्य स्थान है। अगर आप आदिवासी संस्कृति और उसकी उत्कृष्ट सुंदरता की सादगी का पता लगाना चाहते हैं तो अरुणाचल प्रदेश आपके लिए एक आदर्श राज्य साबित होता है। और दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश आपके लिए एक आदर्श राज्य साबित होने के साथ साथ वनस्पतियों और जीवों की इसकी अद्भुत श्रृंखलाएँ हैं और ग्लेशियरों के साथ साथ एक अद्वितीय आवास, उच्च ऊंचाई वाले घास के मैदान और उष्णकटिबंधीय वन सुंदर राज्य आकर्षण को बढ़ाते हैं। ये थी इस राज्य की आकर्षक विशेषताएँ। अरुणाचल प्रदेश उसकी सीमा दक्षिण में असम, पश्चिम में भूटान और उत्तर में उत्तर पूर्व में चीन और पूर्व में म्यांमार से लगती है। तो दोस्तों, आपको बता दें, अरुणाचल प्रदेश जो है उसकी सीमा प्राय हमारे पड़ोसी देश चीन से लगती है और साथ ही म्यांमार, जिसे वर्तमान में बर्मा भी कहा जाता है, उससे भी लगती है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश के बारे में महत्वपूर्ण बात यह भी है कि उसको भारत का आर्किड राज्य या वनस्पति विज्ञानियों का स्वर्ग के नाम से जाना जाता है। उस राज्य में पक्षियों की कुल 500 से भी अधिक प्रजातियाँ देखने को मिलती हैं। यह राज्य का अधिकांश भाग शांत पहाड़ों से आच्छादित है, जो सर्दियों के दौरान एक मनमोहक दृश्य प्रस्तुत करता है, क्योंकि बर्फ उस पहाड़ों की चोटियों को कवर करती है और वनस्पति और जीव ये विस्तार में शांति और ताजगी की स्थिति प्रदर्शित करते हैं। राज्य के चालाक लोग चेहरे पर मुस्कान और दिलों में प्यार और गर्मजोशी के साथ।
वहाँ आने वाले पर्यटकों का स्वागत करते हैं। जी हाँ दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश की ये थी महत्वपूर्ण बातें। उसमें 500 से भी अधिक वनस्पतियाँ और पक्षियों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। और आपको बता दें, अरुणाचल प्रदेश को भारत का आर्किड राज्य भी कहा जाता है, क्योंकि उसमें वनस्पति, फूल और पेड़ पौधों की जो प्रजातियाँ होती हैं वो अनगिनत संख्याओं में पाई जाती हैं। तो ये था अरुणाचल प्रदेश के बारे में शॉर्ट इंट्रोडक्शन, जिसमें हमने आपको अरुणाचल प्रदेश की ही विशेषताएँ नहीं बताई, वहाँ पर रहने वाले लोगों के बारे में भी बताया कि वो किस तरह अपने राज्य की तरह ही बहुत ही सुंदर और स्वभाव के हैं। तो ये था अरुणाचल प्रदेश के बारे में। अब हम ले चलते हैं आपको सात बहनें कहे जाने वाले अगले राज्य के अंदर। तो दोस्तों, अब बारी है हमारे नागालैंड राज्य के बारे में जानने की। जी हाँ दोस्तों, अब हम चर्चा करेंगे नागालैंड के बारे में, जो कि seven sister of the India का ही एक स्टेट है। तो देखते हैं नागालैंड की ऐसी महत्वपूर्ण और रोचक बातों के बारे में, जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाएँगे। तो अब बात है नागालैंड की। तो दोस्तों, आपको बता दें, नागालैंड को त्योहारों की भूमि के रूप में प्रसिद्ध नागालैंड देश के उत्तर पूर्वी हिस्से में एक विचित्र राज्य है। जी हाँ दोस्तों, नागालैंड को त्योहारों की भूमि कहा जाता है, जो भारत के उत्तर पूर्वी में एक विचित्र राज्य के रूप में प्रसिद्ध है और भारत का ज़्यादा पसंद किए जाने वाला हिल स्टेशन भी नागालैंड में ही स्थित है। नागालैंड की प्राकृतिक सुंदरता और संरक्षित इतिहास आपको ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि मंत्रमुग्ध कर देने वाले राज्य की यात्रा में आप अपनी छुट्टी को यादगार बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अपने हॉलीडे स्पेंड करने के लिए नागालैंड एक बड़ा ही बढ़िया स्टेट है। अपनी संस्कृति और पहचान के प्रति बहुत सुरक्षात्मक रहने वाली नागालैंड की विभिन्न जनजातियों का निवास और नागालैंड सुंदरता और उदारता का दूसरा नाम है। और रंगीन वेशभूषा, मसालेदार व्यंजन, सुहावना मौसम, पारंपरिक गाँव, सुंदर नृत्य और गीतात्मक गीत नागालैंड को परिभाषित करते हैं। तो दोस्तों, ये देखिए, ये है नागालैंड की विशेषताएँ। नागालैंड को प्राय उदारता का दूसरा नाम कहा जाता है और नागालैंड में ना ही उनके लोगों की सुंदरता का वर्णन बल्कि उसकी प्रकृति और वहाँ पर पाए जाने वाले मसालेदार व्यंजन और रंगीन वेशभूषा की भी काफ़ी बोलचाल होती है। तो ये थे नागालैंड के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जो हमने आपको बताए।
अब हम बात करते हैं अपने अगले राज्य यानी कि त्रिपुरा की। तो जी हाँ दोस्तों, अब बताएँगे आपको त्रिपुरा के बारे में महत्वपूर्ण बातें। तो आपको सबसे पहले बता दें कि त्रिपुरा उत्तर पूर्वी भारत में स्थित भव्य परिदृश्यों, क्रिस्टलीय झरनों और विस्मयकारी पहाड़ों, घने जंगलों, इतिहास और परंपरा से भरपूर एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। हिमालय के पहाड़ों की तलहटी में बसे यह राज्य के पीछे एक लंबी ऐतिहासिक विरासत भी है, जिसकी कहानी प्राय कई ऐतिहासिक बुकों में भी पढ़ने को मिल जाती है। और त्रिपुरा कभी प्रसिद्ध माणिक्य जनजाति का घर भी हुआ करता था, जिसके परिणाम स्वरूप इस राज्य में विभिन्न पुरातात्विक स्मारकों और संरचनाओं की भी अधिकता पाई जाती है, जो सभी त्रिपुरा के समृद्ध सांस्कृतिक और पारंपरिक अतीत को प्रमाणित करते हैं। यह राज्य पारंपरिक जनजातीय संस्कृति का थोड़ा और आधुनिक बंगाली संस्कृति के साथ एक अनूठा मिश्रण प्रदर्शित करता है। तो दोस्तों, ये थी त्रिपुरा के बारे में महत्वपूर्ण बातें, जिसकी ऐतिहासिक विरासतों में प्राय माणिक्य जैसे प्रसिद्ध वंशजों की भी कहानियाँ प्रसिद्ध हैं। और इतना ही नहीं, ये कहा जाता है कि त्रिपुरा प्राय बहुत पहले प्रसिद्ध माणिक्य जनजातियों का घर भी हुआ करता था। तो ये था उसका पारंपरिक अतीत। अब दोस्तों बात करते हैं त्रिपुरा की अन्य महत्वपूर्ण बातों का। तो आपको बता दें, कला और संस्कृति में समृद्ध 19 जनजातियों की भूमि त्रिपुरा हरी भरी पहाड़ियों में स्थित है और प्राकृतिक सुंदरता और सुरम्य स्थानों से समृद्ध है, जो दुनिया भर से पर्यटकों को आकर्षित करती हैं। धार्मिक त्योहार, रंगीन वेशभूषा, कलात्मक बेत और बांस के उत्पाद, बहुभाषी लोग और स्वादिष्ट भोजन, यादगार दर्शनीय स्थल, साहसिक ट्रैकिंग और जीवंत खरीदारी अनुभव त्रिपुरा में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसमें आपकी आत्मा और आत्मा को पुनः जीवित और फिर से जीवित न कर पाए। तो ये था दोस्तों त्रिपुरा के बारे में बहुत ही मनमोहक और आकर्षित करने वाली विशेषताएँ जो आप अंदर तक हिलाकर रख देंगी। जी हाँ दोस्तों, आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिसकी विशेषताएँ ही इतनी प्रभावशाली हों, इतनी इफ़ेक्टिव हों, तो उसकी वास्तव में सुंदरता और उसका प्राकृतिक सौंदर्य कितना अद्भुत होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको एक बात और बता दें, ये सात बहनें कहे जाने वाले राज्य अपनी सुंदरता के लिए ही नहीं बल्कि यहाँ पर निवास करने वाली जनजातियों के लिए भी जाने जाते हैं।
और ये भारत के सबसे हरे भरे राज्य हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यदि बात करी जाए कि भारत का सबसे हरा राज्य, सबसे अधिक पेड़ों वाला राज्य कौन सा है, तो वो असम है, जो पूरा उत्तर पूर्वी भारत में ही स्थित है। अब हम बात करेंगे सात बहनें कहे जाने वाले अगले राज्य यानी कि असम की। जी हाँ दोस्तों, तो हमारा सस्पेंस तो आप समझ ही गए होंगे। अब बात है असम की। असम प्राकृतिक सुंदरता और विविध इतिहास का खजाना देश के सबसे कम खोजे गए क्षेत्रों में से एक है। यहाँ जंगली जंगलों, शक्तिशाली नदियों और एकड़ और चाय बागानों की भूमि असम उत्तर पूर्व भारत में स्थित है। पूरी दुनिया में शीर्ष जैव विविधता वाला हॉट स्पॉट में से एक के रूप में जाना जाता है असम। असम बांग्लादेश और भूटान दोनों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। जीवन संस्कृति और प्राकृतिक सुंदरता के साथ ऐतिहासिक महत्व का दावा करता है असम। भारत के सबसे खूबसूरत राज्यों में से एक असम देश के करामती और पूर्वोत्तर भाग का प्रवेश द्वार है। जी हाँ दोस्तों, ये थी असम की महत्वपूर्ण विशेषताएँ, जिसमें से हमने एक आपको बताई कि असम विश्व का ही, सिर्फ भारत का ही नहीं बल्कि विश्व का सबसे सुंदर एक राज्य माना जाता है, क्योंकि जो असम है वो अलग-अलग जैव विविधताओं वाला एक हॉटस्पॉट है। अब बताते हैं आपको असम के बारे में अन्य महत्वपूर्ण विशेषताएँ। तो दोस्तों आपको बता दें कि राशि ब्रह्मपुत्र नदी, शानदार पहाड़ियों और इसकी समृद्ध वनस्पतियाँ और जीवों के साथ राज्य हर पर्यटक का स्वर्ग है। हाँ जी दोस्तों, और 1250 किलोमीटर के क्षेत्र में फैला माजुली एशिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है और अपनी परंपराओं और अपनी जीवंत संस्कृति के लिए प्रसिद्ध है। मिशिंग या मिशिंग जनजाति का घर माजुली पानी से घिरे गाँव की सुंदरता में वापस बैठने और लेने के लिए एक शानदार जगह है असम। मिशिंग्स की एक अनूठी जीवन शैली और वे विभिन्न त्योहारों को बहुत धूमधाम से मनाते हैं। डिब्रूगढ़ और असम का एक शहर भारत के चाय के शहर के रूप में जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि असम में चाय की अत्यधिक खेती की जाती है और असम चाय के लिए भी काफ़ी प्रसिद्ध है। तो ये थी असम की महत्वपूर्ण विशेषताएँ। अब चलते हैं अपने अगले राज्य मणिपुर की ओर। तो मणिपुर जो कि seven sisters का ही एक राज्य है, बताएँगे इसके बारे में महत्वपूर्ण बातें। तो असम जो मणिपुर की मेन विशेषताएँ हैं वो हम पहला, भारत का गहना मणिपुर भारत के सबसे खूबसूरत स्थानों में सूचीबद्ध है और जहाँ माँ प्रकृति ने अपनी उदारता में अतिरिक्त उदारता दिखाई है। जी हाँ दोस्तों, मणिपुर एक ऐसा राज्य है जहाँ पर प्रकृति को एक माँ के रूप में पूजा जाता है और जहाँ पर प्रकृति ने भी काफ़ी उदारता भी दिखाई है वहाँ के निवासियों के लिए। और इसके अतिरिक्त आपको बता दें कि मणिपुर एक महान पर्यटक खोज होने का भी स्थान है, क्योंकि राज्य विदेशी परिदृश्य, लहरदार पहाड़ियों, हरी घाटियों, नीली झीलों और घने जंगलों के साथ आनंद प्रदान करता है। मणिपुर में किबूल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ उद्यान है। जी हाँ दोस्तों, मणिपुर की अलौकिक सुंदरता का एकमात्र जो प्रतीक है वो है वहाँ का एक लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, जो दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ उद्यान है। इसके अलावा आपको बता दें कि मणिपुर अपने शास्त्रीय नृत्य, रासलीलाओं और मणिपुरी के लिए भी काफ़ी प्रसिद्ध है। उसके बाद आपको बताते हैं मणिपुर की और भी अन्य महत्वपूर्ण विशेषताएँ, जिसमें प्रकृति का किस तरह से वर्णन किया गया है। तो जलप्रपातों, झीलों, नदियों, नौ उप हिमालयी पर्वतमालाओं से घिरे सदाबहार जंगलों की प्राकृतिक सुंदरता से भरपूर दुनिया भर के पर्यटकों को आकर्षित करने वाला मणिपुर है। मणिपुर अपनी सबसे शानदार सादगी के साथ सुंदर और शांत का भी प्रतीक माना जाता है और सुखद जलवायु, लोकतक झील, सेंद्रा द्वीप, I N A memorial और किबुल लाजमाताओं और इसके अलावा राष्ट्रीय उद्यान राज्य के कुछ प्रमुख पर्यटक आकर्षक हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हैं मणिपुर के राष्ट्रीय पर्यटक उद्यान, जो अपनी अलौकिक सुंदरता और पर्यटकों के लिए काफ़ी आकर्षित का केंद्र भी बने हुए हैं। मणिपुर में पर्यटक खरीदारी, स्थानीय हस्तशिल्प, हथकरघा और आभूषणों खरीद सकने के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। विभिन्न शहरों में रंगीन स्थानीय दुकानों के साथ ख्वेरामवन बाजार, जनजातीय एम्पोरियम और संगाई हैंडलूम भी उपलब्ध करवाता है मणिपुर। तो ये थी मणिपुर की महत्वपूर्ण विशेषताएँ। अब हम आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अपने अगले राज्य की ओर। तो हमारा अगला राज्य है मिजोरम, जिसकी सैर करेंगे हम अपनी इस वीडियो में। तो बताते हैं मिजोरम के बारे में महत्वपूर्ण बातें। तो दोस्तों आपको बता दें, Mizoram seven sisters of the India का ही एक पार्ट है, जिसमें मिजोरम का पूर्वोत्तर भारत के सोनबर्ग के रूप में जाना जाता है, क्योंकि यह भारत के सबसे छोटे राज्यों में से एक है और मिजोरम की मध्यम जलवायु गर्मियों के दौरान भी आरामदायक होती है और इस राज्य की विशाल संस्कृति और भव्य त्योहारों में एक अनूठा आकर्षण होता है। मिजोरम के पूरे क्षेत्र में फैली घनी हरियाली और 21 पहाड़ी श्रृंखलाएँ आपको एक अलग दुनिया में ले जाने के लिए निश्चित हैं और मिजोरम में प्रवेश करने के लिए एक इनर लाइन पास की आवश्यकता भी होती है। मिजोरम आपको सुंदर हरे भरे परिवेश में रोमांचक बाहरी गतिविधियों के साथ एक शांत वातावरण प्रदान करता है, जो आपको शांतिपूर्ण प्रकृति के करीब रखता है। तो ये थी मिजोरम के बारे में महत्वपूर्ण बातें। तो दोस्तों, एक बात तो आप समझ ही गए होंगे कि seven sisters कहे जाने वाले इन राज्यों में एक जो कॉमन बात है वो ये है कि सभी राज्यों में प्रकृति से जो रिश्ता है वो काफ़ी गहरा और अनूठा है। जैसा कि आपने मिज़ोरम में भी देखा कि प्रकृति के लोग कितना करीब हैं और क्या किस तरह से प्रकृति को प्राय माँ मान के पूजा करते हैं। उसके बाद बता दें आपको मिजोरम के बारे में और भी दिलचस्प बातें। तो मिजोरम अपने भव्य त्योहारों के साथ रंगीन पारंपरिक वेशभूषा में खुश लोग। मिजोरम अपनी सुंदरता और प्रसिद्ध समृद्धि का पता लगाने के लिए आपका स्वागत करता है। मांसाहारी लोगों के लिए राज्य का भोजन एक वास्तविक उपचार होगा, जबकि शाकाहारियों को व्यंजनों में से सावधानी से चयन करना होगा। अगर आप प्रकृति की गोद में रहना पसंद करते हैं तो मिजोरम आपके लिए एक परफेक्ट जगह है। भारतीयों को राज्य में प्रवेश करने के लिए इनर लाइन परमिट आईएलपी की आवश्यकता होती है, जो कि पंद्रह दिन के लिए परमिट की लागत एक सौ सत्तर रुपये होती है। तो ये था मिजोरम के बारे में बहुत ही इंटरेस्टिंग बात कि उसमें प्रवेश करने के लिए आपको एक इनर पासपोर्ट की ज़रूरत होती है। अब हम पढ़ेंगे इनके अट्रैक्शन पॉइंट। जी हाँ दोस्तों, हमने इन सातों राज्यों के बारे में बातें तो जान ली, अब इनके अट्रैक्शन के पॉइंट कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से स्थान ऐसे हैं जो हमें उन राज्यों की ओर आकर्षित करते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें, असम का टी गार्डन, चाय का जो मैदान है, जो बागान है, वो लोगों को काफ़ी आकर्षित करता है। इसके बाद असम बिहू फेस्टिवल, असम का जो फेस्टिवल है, नेशनल फेस्टिवल, वो भी लोगों को काफ़ी अपनी ओर आकर्षित करता है। उसके बाद ट्रैकिंग इन सिक्किम भी लोगों को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट करती है। उसके बाद असम वन हॉर्न रीनो यानी कि एक सींग वाला राइनो भी काफ़ी फेमस है और अट्रैक्शन का पॉइंट माना जाता है। उसके बाद नागालैंड की ट्राइब्स यानी कि जो जनजातियाँ हैं वो भी लोगों को काफ़ी आकर्षित करती हैं। उसके बाद काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि असम में ही है। ये राष्ट्रीय उद्यान भी लोगों के लिए आकर्षित का एक महत्वपूर्ण बिंदु है। उसके बाद आपको बता दें कंचनजंगा पहाड़ियाँ, जो कि प्राय फ़ेमस पर्वत श्रृंखलाओं और काफ़ी ऊँची पर्वत श्रृंखलाओं में आती हैं, जो सिक्किम में स्थित है, वो भी लोगों के अट्रैक्शन का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों, चेरापूंजी जो कि मेघालय में है, ये भी काफ़ी प्रसिद्ध जगह है। उसके बाद ट्वांग मैनिस्ट्री और अरुणाचल प्रदेश में जो कि स्थित है, वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है अपनी ऐतिहासिक और सांस्कृतिक विरासत के लिए, जिसकी जो वर्णन है वो हमें कई ऐतिहासिक किताबों में भी मिलता है। जी हाँ, तवांग जो जनजातीय समूह है और इनकी जो हस्तशिल्प और कलाकारी है, ये काफ़ी प्रसिद्ध मानी जाती है। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारी जो आज की वीडियो है वो समाप्त होती है, लेकिन इससे पहले हम आपके लिए लाए हैं कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। जी हाँ दोस्तों, बताएँगे अब आपको बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जो काफ़ी पूछे जाते हैं। तो जो हमारा पहला मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है वो बहुत ही सिंपल है और वो है, सात बहनों को सात बहनें क्यों कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चन तो सभी के मन में आता है कि seven sisters को आखिर सेवन सिस्टर कहा क्यों जाता है, क्या रीज़न है। तो आपको बता दें, पूर्वोत्तर भारत में सात राज्य जिन्हें सात बहनें या seven sisters कहा जाता है। seven sisters में अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड आते हैं, जिनकी हमने इस वीडियो में पूरी फुल डिटेल में चर्चा की है। जी हाँ दोस्तों, हमने इन राज्यों के बारे में जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो आपको लगभग लगभग सभी बता दी हैं, जिनसे यदि कोई भी competitive exams में क्वेश्चन भी आता है तो आप उसे कर पाने में भी सक्षम होंगे। तो अब बताते हैं कि इन सात राज्यों को आखिरकार भारत की सात बहनें कहा क्यों जाता है। तो उत्तर पूर्व भारत को इनके एक दूसरे पर परस्पर निर्भरता के कारण आमतौर पर सात बहनों की भूमि कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये जो राज्य है वो एक दूसरे पर काफ़ी निर्भर है और एक दूसरे पर इनकी इंडिपेंडेंट होने के कारण इनको सात बहनों का राज्य या भूमि भी कहा जाता है। इसके अलावा आपको बता दें, seven sisters में अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा को मिलाकर सात राज्यों को यह नाम दिया गया है। यह राज्य एक दूसरे पर पर, पर परस्पर निर्भर रहते हैं और परस्पर निर्भर करते हैं और इनमें लगभग लगभग कॉमन बात ये है कि ये जो राज्य हैं वो प्रकृति प्रेमी राज्य है। तो इसी के साथ हमारी ये आज की वीडियो समाप्त होती है। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपना रिएक्शन भी लिखें ताकि हमारा भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस गेन हो सके। और अगर कोई डाउट भी है तो उसे भी आप कमेंट सेक्शन में लिखें ताकि हम अपनी आने वाली वीडियो में उन डाउट्स को भी क्लियर कर सकें। और दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और यदि आप हमारी वीडियोस की लगातार नोटिफिकेशंस चाहते हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब करने के साथ साथ उसके साइड में बेल आइकॉन को भी प्रेस करना ना भूलें। इसी के साथ जय हिंद दोस्तों, थैंक यू फ्रेंड्स.